आज हम बात करने वाले हैं special angel number 1212 के बारे में। ये एक ऐसा नंबर है जो बहुत ही फास्ट काम करता है मैनिफेस्टेशन के लिए। कोई भी अगर इच्छा है तो माना जाता है कि ये नंबर उसमें बहुत ज्यादा सपोर्ट करता है। इस वीडियो को जरूर से पूरा अंत तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली और आसान उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ। नमस्कार, मैं indu ahuja आप सभी का स्वागत करती हूँ induuji ke remedies चैनल पे। तो 12/12 की हम बात कर रहे हैं जो कि आ रहा है 12 December 2024 को, यानी कि 1212। अब सबसे पहले मैं आपको इसका सिग्निफिकेंस बता देती हूँ। 1212 अपने आप में ही बहुत ज्यादा स्ट्रांग नंबर है, ये एक एंजल नंबर भी माना जाता है। सेकेंडली, 1 जो होता है वो रिलेट करता है सूर्य से, 2 नंबर रिलेट करता है चंद्रमा से। 1 और 2 को अगर आप प्लस करते हैं तो आ जाता है 3, जो कि गुरु का नंबर है। ठीक है, आ रहा है गुरुवार वाला दिन। ओके, इसके साथ साथ ये भी माना जाता है कि जो सूर्य है वो सैजिटेरियस राशि में आ रहे हैं और सैजिटेरियस के जो स्वामी है वो है गुरु। तो आप अपने आप में ही सोच लीजिए कि आज का दिन कितना ज्यादा स्ट्रांग है। तो आज के दिन आपको जो मैं टेक्निक बताने जा रही हूँ इसको आप कीजिएगा। आप कोई भी मैक्सिमम 3 इच्छाओं के लिए कर सकते हैं, चाहे वो आपकी हो या आपके किसी भी रिलेटिव की हो। इसको कोशिश करके आप बारह बज के बारह मिनट के दोपहर के या रात के करें। अगर नहीं पॉसिबल है तो ये पूरे दिन में कभी भी आप ये कर सकते हैं। बहुत ही इजी मैं आपको रेमेडी बताने वाली हूँ और आप इसको जरूर से करके एक बार देखिएगा। मुझे आप खुद इसका फीडबैक देंगे कि हाँ, लाइफ में परिवर्तन आ रहा है। अब आपको क्या करना है, एक पेपर ले लेना है। वो प्लेन वाइट हो सकता है, वो लाइन वाला हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। आपको क्या करना है, हल्दी ले लेनी है और उसको थोड़ा सा गिल्ला कर देना है। उसके बाद उसी पेपर पे कहीं पे भी आपको 1212 हल्दी से लिख लेना है। आप फिंगर से लिख सकते हैं, आप कोई भी या तो जो पुरानी पेन होती है उससे, टूथपिक से, किसी से भी आप ये लिख सकते हैं। अब लिखने के बाद आपको अपनी इच्छाएं लिखनी है। आप एक इच्छा भी लिख सकते हैं, दो भी लिख सकते हो, जैसे कि मैंने कहा मैक्सिमम 3 इच्छाएं भी लिख सकते हैं। उस तीनों इच्छाओं में आपकी भी हो सकती है, किसी और की भी हो सकती है। ओवरऑल आप केवल 3 इच्छाएं लिखेंगे और हर एक को आप कैसे भी लिखेंगे, प्रेजेंट टेंस में। जैसे कि अगर आप अपना नया घर पाना चाहते हैं तो मेरा नया घर बन रहा है, मैं उसमें बहुत ज्यादा खुश हूँ, अब हम सब परिवार वहां पे मिलके बहुत खुशी से रह रहे हैं। एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, आप अपनी भाषा में इसको लिखेंगे प्रेजेंट टेंस में। मतलब आप किसी को कैसे बताते हैं प्रेजेंट में कोई भी जब सिचुएशन चल रही होती है तो ऐसे आपको वो इमेजिन करना है और फिर आपको वो अपनी इच्छाओं को लिख लेना उस कागज पे कहीं पे भी।
अब आपको क्या करना है, इस कागज को फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसको किसी भी डायरेक्शन में आप रख दें। सबसे बेस्ट होगा कि घर के पूजा स्थान पे, नहीं तो घर के नॉर्थ ईस्ट कोने में, क्योंकि घर का जो नॉर्थ ईस्ट कोना होता है वो भी गुरु से रिलेट करता है, ठीक है। तो अगर आप ईशान कोने में इस कागज को रखते हैं तो सबसे बेस्ट, नहीं पता चलता है तो आप इसको पूजा स्थान पे रख लेंगे। अपने कमरे के नॉर्थ ईस्ट कोने में भी आप इसको रख सकते हैं। एज इट इज आप रख दें, खुला रख दें या चाहे तो किसी भी डब्बी में रख दें। अब आपको क्या करना है, ये जो पेपर लिख के रखा है इसके आगे आपको अगरबत्ती दिखानी है, या आपको कपूर दिखाना है, या दिया दिखाना है, या चाहे तो कैंडल आप जला दें आगे ही पेपर के आगे। और इसको आपको डेली 24 तारीख तक करना है, ठीक है। यानी कि 12 से आप शुरुआत करेंगे और 24 दिसंबर तक, यानी कि आप 12 दिन तक कंटिन्यू इसको आगे दिया जलाएंगे। आप अगरबत्ती भी दिखा सकते हैं, ये पूरे दिन में कभी भी कर सकते हैं। अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो बाहर लेके जाके भी आप इसको इन दैट केस कर सकते हैं। फिर इन दैट केस आपको डायरेक्शन देखने की जरूरत नहीं है, आप किसी और को भी बोल सकते हैं। अच्छा, इसको पीरियड्स में भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पीरियड्स में कर रहे हैं तो इन दैट केस आप सिर्फ कैंडल ही दिखा दीजिएगा, फिर आप अगरबत्ती और दिया नहीं कीजिएगा। ये आप ऐसा कर सकते हैं। 24वां अगर देखा जाए तो वो थर्टींथ डे होता है, लेकिन आप उसी दिन पे इस कागज को आप ले लेंगे और आप इसको घर के ही पौधे में दबा देंगे। घर में पौधा नहीं है तो घर के बाहर जाके आप कहीं पे भी इसको मिट्टी में दबा के आ सकते हैं। जो भी आज मैंने आपको उपाय बताया, अगर आपको ये पसंद आ रहा है और आपको पूरा विश्वास है कि ये जरूर से काम करेगा तो मुझे लाइक करके जरूर से बताइएगा, कमेंट में भी जरूर से बता दीजिएगा, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज्यादा इंस्पिरेशन मिलता है। इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर करें ताकि बाकी लोगों की भी अगर कोई प्रॉब्लम्स है तो वो दूर हो पाए। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। ये जो नंबर है इसका आप लाभ जरूर से लीजिएगा। उसका कारण मैं आपको ये भी बताती हूँ, क्योंकि 12 नंबर अपने आप में ही बहुत ज्यादा स्ट्रांग इसलिए भी है क्योंकि 12 राशियां भी होती है, ठीक है। तो अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या और आपके बिल्कुल सारे रास्ते बंद हो चुके हैं तो इस उपाय को आप जरूर से एक बार करके देखिएगा। और हाँ, अगर इन केस आपको ये वीडियो लेट मिलता है फिर आप क्या करेंगे, तो फिर आप किसी भी दिन से शुरुआत कर लीजिएगा और 24 तारीख तक कीजिएगा, लेकिन उसकी मुझे गारंटी नहीं है कि वो उतना इफेक्टिवली काम करेगा या नहीं करेगा। लेकिन हाँ, 12 से 24 तक अगर आप इसको बराबर से करते हैं तो इसका रिजल्ट आपको जरूर से मिलता है, पूरे विश्वास के साथ अगर करते हैं तो। और एक और अगर खासियत इस नंबर की नोटिस करेंगे तो वो ये है कि 3 और 3 को अगर आप करेंगे तो वो 6 हो जाता है, यानी कि 12 12 को किया तो आपने 6 हो गया और 24वां ये साल चल रहा है, ठीक है। तो उस हिसाब से भी ये मैनिफेस्टेशन के लिए बहुत ही अच्छा दिन है, तो जरूर से इसको एक बार करके देखिएगा। तो चलिए अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप मस्त रहें, खुश रहें, ऑल द बेस्ट, नमस्कार।